हमारी पृथ्वी पर कई ऐसी प्राकृतिक घटनाएं होती ही रहती हैं जो देखने में बहुत ही लुभावन होती हैं। इन्हीं प्राकृतिक घटनाओं में सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण भी है। ये अपने आप में बहुत ही दुर्लभ दृश्य है जो पृथ्वी पर दिखाई देता है। इनमें से एक चंद्र ग्रहण जो इस साल 21 जनवरी को पूर्णिमा के दिन ही पड़ रहा है। असल में आपको बता दें कि इस बार 21 जनवरी को लगने वाला ये चंद्र ग्रहण ज्योतिष की दृष्टि से कई मायनों में बहुत ही खास है। तो चलिए आपको बताते हैं इसके बारे में विस्तार से। 21 जनवरी पर पड़ने वाले चंद्र ग्रहण के चलते आपके राशि फल पर क्या प्रभाव पड़ेगा। सबसे पहले तो आपको बता दें कि अगर आप आभूषण या फिर दूसरे किसी कीमती पत्थरों की खरीद और बेच करते हैं तो इसमें आपको लाभ होता हुआ दिखाई देगा। अगर आप छात्र हैं तो कुछ प्रतियोगिता के चलते आपको विदेशों में अचानक यात्राएं करनी पड़ सकती हैं। इसके साथ ही साथ व्यापारियों को कुछ व्यापारिक सौदों में कुछ दरार भी पड़ सकती है। आप असफल होने से परेशान ना हों और ना ही चिंता करें, बस आगे बढ़ें और मेहनत करते रहें। इसके साथ ही साथ कुछ राशि के जातकों को वो राशि प्राप्त होगी जो आपकी अपेक्षाओं से कहीं अधिक होगी। सभी राशि के जातक इस बात का खास ध्यान दें कि अगर आप प्रेम में हैं तो प्रेम की अभिव्यक्ति जरा प्यार से ही होनी चाहिए। जुनून दिखाने पर समस्या खड़ी हो सकती है और बात खराब भी हो सकती है। इसके साथ ही साथ आप अपनी बात को सामने वाले के समक्ष रखेंगे। इसके साथ ही साथ हौसला और कॉन्फिडेंस भी बना रहेगा। कुछ लोग प्रेम संबंध में प्रेम धीरे धीरे पदार्पण करने वाले होते हैं। चंद्र ग्रहण से प्रेम प्रसंग के प्रेमियों को अपने लव लाइफ में भावनात्मक तौर पर कुछ परेशानियां सामने आने की संभावना है, लेकिन आप अपने दिमाग को ठंडा रखेंगे तो आप इन्हें संभालने में सक्षम रहेंगे और जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा आप अपने प्रेम संबंध को और भी मजबूत बना सकते हैं और आप अपने जीवन में प्रेम से संबंधित सकारात्मक बदलाव भी ला पाएंगे। इस साल आप अपने दिल की बात कहने से न चूकें, अपने प्यार का इजहार करें। वही विवाह के इच्छुक जातक इस साल शादी के पवित्र बंधन में भी बच सकते हैं। इस साल आपके अपने वैवाहिक जीवन में अनुकूल परिस्थितियां बनी रहेंगी। चंद्र ग्रहण लगने से इस साल पति और पत्नी के बीच में मधुरता भी बनी रहेगी। आपके वैवाहिक जीवन खुशियों का माहौल बना रहेगा।
इसके साथ ही साथ आपको अपने नौकरी में भी सफलता मिल सकती है और आपको अपने व्यापार में भी लाभ हो सकता है। उसी के साथ कुंभ, सिंह, तुला और मिथुन राशि के जातकों को इस चंद्र ग्रहण पर थोड़ी सावधानी रखने की जरूरत है। इन राशि के जातकों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। Next9SPIRITUAL से विनीत राय की रिपोर्ट।